हेलो गईस फाइनली एंसी वेप की तरफ से यहां पे नोटिस रिलीज हो चुका है एंसी वेप का जो सेमेस्टर फर्स्ट के एक्जाम है जिन्होंना भी एडिमिशन लिया है 2022-2022 में पोस्ट ग्रेजुट कोर्स की मैं बात कर रहा हूं ठीके इसके एक्जामिनेशन फॉर्म रिलीज हो चुके मैं आप लोगों को दिखा देता हूं ठीक है यह एक्जामिनेशन फॉर्म है डेट इसकी दिखो आप लोग देख सकतो साथ फरवरी 2030 यह आज का नोटिस है यह टिक लास्टा आपकी क्या होगी एक्समिनेशन फॉर्म फिल करने के यहां देखो लिखा भी है क्याना में 282-2023 तो यानि 28 फरवरी से पहले आप सभी लोगों को साड़ी पांच विले से पहले एक्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है यह जिया नको और एंसी वेब के फस्समेस्टर के स्वेंट को ठीक है पीजी कोर्स के लिए यूजी कोर्स के लिए मैंने और लेड़ी बता रखा है कि आपको 18 तारीक से पहले भरना 18 फेब से ठीक है तो आपको लिंक मैंने डिस्क्रिक्शन में दे रखा यूजी वाले बच्चों के लिए यह सिर्फ पीजी वाले बच्चों की मैं यहां बात करूँ पोस्ट अब यहां पर आपको अभी कुछ नहीं पता यहां पर आपको क्या पासवर्ड आपका तो मैं आप लोगो बता दूँ सबसे पहले आपको यहां पर न्यूरी इंट्रेशन इस पर आप लोगो किल्क करना है और यह आप लोग देख सकते हो तो आप मुझे इंस्टाइप पर मैसेज कर सकते हो तो फिल करें नियु रिप्टोप से कर सकते हो और आपको अपनी email देर्स फिल करने होती है इस पर आता है उस otp को आपको फिल करना होता है जिसके बाद आप अपना यूजर नेम और पास्वर्ड बनाते हो फिर उसके बाद आप लोग लोग इन करते हो ठीक है और आपका एंडोल्में नंबर जो है वह चेक आउट कर लेना जो आपके पोर्टल पर मिल जाएगा ठीक है मैं आप लोगों को दिखा दिता हूं यहाँ तो सबसे पहले यह आपको कोर्सकोड कहां से मिल जाएगा पोर्टल को अपने बोलोग को में न दुर को裡 जाएगा फिर यहां पर आपको ऑपकी कॉर्सकोड मिल जाएगा भी तो enrollment number पर ही हम click करेंगे enrollment number भी आपको वहीं से मिल जाएगा ठीक है नहीं मिलता है तो आप contact कर सकते हैं अपने college से ठीक है जो भी आपको डिपार्टमेंट एलोट हुआ होगा वैसे आपको enrollment number मैंने ओलेडी वीडियो बना रखें तो आप जाकर check out कर सकते हो ठीक है फिर यहां पर जो है आपका capture code फिल करने के बाद यहां पर आप लोग सम्मिट करने के बाद यहां पर आपको क्या करना है दुबारा से बेक आजाना है अब जब आप सम्मिट करोगे तो आपके पास एक email आया आपने email फिल कर यूग उसका आगे procedure email के बाद OTP generate होता OTP फिल करने के पर समस्टर में कौन कौन से पेपर हैं और कोर्स कोड़ आपका सही होने चाहिए पेपर कोड़ आपके सही होने चाहिए जिस समेचे में जितने सब्जेक्स हैं उसके code सही होने चाहिए ठीक है फिर आपको last में examination face fill करने होती है मैंने यूजी courses का already example दे रहा है तो आप पूजी courses का लेकिन आपको PG का fill करना है ठीक है और बाकी अगर आपके query है तो आप मुझसे इंस्टा पर पूस्ट सकते हों